तो hello friends, welcome back to your channel. तो एक बहुत अच्छी और बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आज आपके लिए और है कि Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science मतलब SGPGI Lucknow के बीएससी नर्सिंग के फॉर्म आ गए हैं। जी हाँ, SGPGI एक अपने में क्लास इंस्टीट्यूट है ऑल ओवर इंडिया और बहुत ही रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट है और इसके बीएससी नर्सिंग के फॉर्म्स आ गए हैं। तो इसका क्या है एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो कि है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून को है, क्या है इसका पेपर पैटर्न, कितनी सीट्स अवेलेबल है, कैसे अप्लाई करना है, ये सब कुछ आपको वीडियो में बताएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि इस बीएससी नर्सिंग प्रोग्राम में बॉयज एंड गर्ल्स मतलब लड़के और लड़कियां दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग के लिए SGPGI की। तो आइए देखते हैं क्या है इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जरूर हम कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ऐसे ही लेटेस्ट अपडेटेड इन्फॉर्मेशन और प्रिपरेशन वीडियोस भी आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस की। तो एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन ही भरना है वेबसाइट के थ्रू। एप्लीकेशन फीस है यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज। तो एप्लीकेशन फीस यहाँ पे कम है और कोई भी कैटेगरी हो, चाहे S C, S T, OBC, EWS, general हो, सभी के लिए one thousand rupees application fees लग रही है। एग्जामिनेशन डेट की बात करें तो ठीक एक महीने बाद मतलब 25 जून को 2022 को इसका एग्जामिनेशन होना है। अब हम सीट्स की बात कर लें जिसके लिए आप अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे टोटल सीट्स 40 हैं, जिसमें जनरल के लिए 17 सीट्स हैं, ओबीसी के लिए 10 सीट्स हैं, एससी के लिए 9 सीट्स हैं, एसटी के लिए यहाँ कोई रिजर्वेशन नहीं है, ईडब्ल्यूएस के लिए 4 सीट्स हैं, तो टोटल सीट्स हैं यहाँ पे 40। ठीक है, फीस स्ट्रक्चर भी इसका बहुत कम होता है, मिनिमम होता है, बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है। तो 40 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। एग्जामिनेशन है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून को। एलिजिबिलिटी की बात कर ले तो टेन प्लस टू में आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश होना कंपलसरी है। और अनरिजर्व कैटेगरी मतलब जनरल कैटेगरी के लिए 45% एग्रीगेट होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में, इंग्लिश इसमें नहीं मांगा गया है। और एससी, एसटी, ओबीसी के लिए 40% एग्रीगेट मांगा गया है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, गर्ल्स और बॉयज दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ गर्ल्स ही इसका बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। आइए बात कर लेते हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन मोड की, जो कि अभी प्रॉस्पेक्टस में भी नहीं दिया गया है, लेकिन जैसे पिछली बार होता रहा है उसी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वैसे ही होगा। तो इसका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है ऑनलाइन होता है, कंप्यूटर बेस्ड होता है और सेंटर जो इसके पड़ते हैं ऑल ओवर इंडिया पड़ते हैं। तो ये भी बहुत अच्छी चीज है। है तो ये लखनऊ में इंस्टीट्यूट, जैसे केजीएमयू है तो इसके सेंटर लखनऊ सिटी में पड़ते हैं। पीजीआईएमआर चंडीगढ़ की बात कर रहे थे तो कुछ एक एरिया था हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, इस एरिया में पड़ा था। लेकिन SGPGI लखनऊ के साथ ये इसका सेंटर ऑल ओवर इंडिया पड़ता है, मतलब साउथ में भी पड़ेगा, वेस्ट में भी पड़ेगा, नॉर्थ में भी पड़ेगा और ईस्ट में भी पड़ता है। ऑल ओवर इंडिया इसका सेंटर रहता है। तो एग्जामिनेशन देने में कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होती all over India. Examination paper की बात करें तो 2 घंटे का पेपर आया था पिछली बार, यही हम इस बार भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2 घंटे का आएगा, जिसमें 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिजिक्स के 20, केमिस्ट्री के 20, बायोलॉजी के 20। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से यहाँ हो गया आपके पास 60 क्वेश्चन।
तो 60 क्वेश्चन के अलावा 40 क्वेश्चंस में जीके के 20 क्वेश्चंस और इंग्लिश के 20 क्वेश्चन रहते हैं। तो कई बच्चे क्या करते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी फोकस करते हैं, जीके इंग्लिश पे फोकस नहीं करते। तो जीके इंग्लिश की प्रिपरेशन भी आप करते रहा कीजिए, जो कि हम लगातार कराते भी रहते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के साथ साथ। तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जीके के 20 20 क्वेश्चन करके टोटल 100 क्वेश्चन यहाँ पे ऑब्जेक्टिव बेस आते हैं, जो कि आपको दो घंटे के अंदर करने होते हैं। नेगेटिव मार्किंग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होती, एक मार्क्स मिलता है करेक्ट आंसर के लिए, जीरो मार्क्स है रॉन्ग आंसर के लिए, इसलिए मेरिट भी हाई जाएगी। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है, हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है। मीडियम मीडियम पेपर सिर्फ इंग्लिश होता है, हिंदी में पेपर यहाँ पे नहीं आता बीएससी नर्सिंग में, पीजीआई में लखनऊ, ठीक है। ओवरऑल हम बात कर ले तो क्वेश्चन ज्यादातर जनरल होते हैं, नीट के लेवल से थोड़ा सा कम रहेंगे, बहुत टफ भी नहीं रहते, ठीक है। इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, करंट अफेयर से क्वेश्चन ज्यादा आते हैं और आपको वर्क हार्ड करना पड़ेगा इसे क्वालिफाई करने के लिए, सीट यहाँ पे कम है, ठीक है। और मेरिट कट ऑफ भी लो जाती है, मतलब आपको मेहनत ज्यादा करनी है क्योंकि मार्क्स आपके ज्यादा जाते हैं, ठीक है। तो बने रहिए हमारे चैनल साथ, जैसे ही कोई अपडेट होगा आपको जरूर हम प्रोवाइड करेंगे। प्रिपरेशन जीके इंग्लिश बायोलॉजी के लगातार जो वीडियोस प्रोवाइड करते हैं केमिस्ट्री के, ये किसी भी बीएससी नर्सिंग प्रिपरेशन में आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि हम पेपर ऐसा पढ़ाते हैं आपको या ऐसी प्रिपरेशन कराते हैं, गाइड करते हैं कि जैसे आप कठिन क्वेश्चन अगर प्रैक्टिस कर ले तो इजी क्वेश्चन करने में आसानी होती है। कोई बीएससी नर्सिंग का स्पेसिफिक पेपर नहीं होता, ज्यादातर पेपर्स आपको नहीं मिलते, तो पुराने पेपर्स आपके पास अवेलेबल नहीं होते। आपको कैसे स्टडी करनी है हम आपको गाइड करते रहते हैं। अपनी सेल्फ स्टडी भी कीजिए, प्रिपरेशन भी करते रहिए, हमारे वीडियोस को भी देखते रहिए। टेलीग्राम का लिंक भी नीचे दिया हुआ है, बने रहिए हमारे चैनल साथ। Thank you very much and best of luck.